आज हम ऐसे 3 हेल्थ ड्रिंक्स के बारे में बात करेंगे जो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम पे काम करेगी और हमारे हेल्थ को अच्छा रखेगी। कोविड-19 एक ऐसी बीमारी है जो सदियों में आती है और सबसे बुरी बात यह है कि इसकी अभी तक कोई वैक्सीनेशन निकली नहीं है और इतने जल्दी ये वैक्सीनेशन निकलेगी इसके आसार भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो तब तक हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम हमारे खुद के लिए और हमारी फैमिली के लिए अपनी तबीयत को ठीक रखें। जैसे कि आज हम न्यूज़ में देख रहे हैं कि इंडिया की पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है कि हमारी मेडिकल फैसिलिटी कम पड़ रही है, हॉस्पिटल्स में बेड कम है। ऐसे समय में हम एक ही चीज़ कर सकते हैं कि हम हमारी तबीयत को अच्छा रखें, ऐसी नौबत ही ना आए कि हमें डॉक्टर के पास जाना पड़े, हॉस्पिटल में जाना पड़े। ऐसे वक्त में सबसे बड़ा रोल होता है हमारी इम्यूनिटी सिस्टम का। तो आज हम देखेंगे कि हम इम्यूनिटी सिस्टम को कैसे अच्छा रख सकते हैं। इसके लिए जैसे गवर्नमेंट ने हमें बताया है कि विटामिन सी की जो पिल्स होती हैं वो आप लें, मल्टीविटामिन की गोली लें, तो ये तो है ही, लेकिन इसी के साथ हम घर पे भी कुछ ऐसे ड्रिंक्स बना के पी सकते हैं। तो अब हम देखेंगे हमारे immunity booster drinks कैसे बनते हैं। हमारा पहला ड्रिंक पूरी फैमिली के लिए है, जिसके इंग्रेडिएंट्स हैं 1 पिंच हल्दी, 1 पिंच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच भर के गुड़ और 1 गिलास गरम दूध। हल्दी वाले दूध में गुड़ डालकर पीने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। यहाँ पर आप काली मिर्च पाउडर के जगह पर सफ़ेद मिर्च पाउडर यानी वाइट पेपर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, उसकी मेडिसिनल वैल्यू ज़्यादा होती है। अब हमारा फर्स्ट हर्बल मिल्क तैयार है। अब बहुत जल्द बारिश का मौसम शुरू होने वाला है। ये मौसम वैसे भी सर्दी खांसी का मौसम माना जाता है। अगर इस सर्दी खांसी से हमें बचना है तो हमें हमारे खाने पीने पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना होगा। ये जो ड्रिंक्स मैं आपको बता रही हूँ, ये आप आपके डेली डाइट में इसे ज़रूर शामिल करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। हमारा सेकेंड ड्रिंक घर की औरतों के लिए है, घर की बड़ी बुज़ुर्ग औरतें, प्रेग्नेंट वुमेन, यंग गर्ल्स, उनके लिए। इसमें सारे हमारे पहले ड्रिंक के इंग्रेडिएंट्स हैं और एडिशनल एक इंग्रेडिएंट है जो है शतावरी कल्प, जिसे वुमेन्स टॉनिक कहा जाता है। वो लेडीज़ के सारे प्रॉब्लम्स के ऊपर बहुत अच्छे से काम करता है। तो एक ग्लास गर्म दूध के लिए हम डालेंगे 1 पिंच काली मिर्च पाउडर या सफ़ेद मिर्च पाउडर, जो भी आपके पास हो, 1 पिंच हल्दी, 2 चम्मच डालेंगे हम शतावरी कल्प। मैं रिकमेंड करूंगी पतंजलि का शतावरी कल्प क्योंकि वो प्योर है और शुगर फ्री है। बाकी जो ब्रांड्स आते हैं उसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में शुगर होती है, तो वो डाल के आप फिर उसमें गुड़ नहीं डाल सकते। और डालेंगे 1 से 2 चम्मच गुड़। अब हम इसमें डालेंगे 1 गिलास गर्म दूध। ये दूध आप दिन में कभी भी पी सकते हैं, सुबह नाश्ते के बाद या शाम को या रात को सोने से पहले। ये बहुत ही हेल्दी है। अब हम पीने की पानी की रेसिपी देखेंगे। इस पानी के रेसिपी में 4 हर्ब्स जाते हैं, जो कि हैं हल्दी, जीरा, लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा। ये पानी आप दिन भर भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं पीना है तो एटलीस्ट दिन में 3 बार पिए। एक सुबह उठते ही, दोपहर में खाना खाने के बाद और रात को सोने से पहले। अब हम इसमें डालेंगे 1 पिंच हल्दी। मसाले के डिब्बे में जो चम्मच होता है वो चम्मच हमने यूज़ किया है। 2 चम्मच जीरा, 2 से 3 लौंग और दालचीनी का एक टुकड़ा। जिन्हें हमेशा सर्दी खांसी की तकलीफ़ होती है, ये उन लोगों के लिए ये पानी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। ये पानी वेट लॉस के लिए भी फ़ायदेमंद है, इसलिए रिकमेंडेड है कि आप जब भी इसे पिए तब थोड़ा वार्म करके पिए, वो ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इसे आप रात को सोते समय बना के रखें और सुबह उठने के बाद थोड़ा सा गर्म करके पी सकते हैं। इसे एक अच्छा उबाल आने के बाद हम गैस बंद कर देंगे और ये पीने के लिए तैयार हो जाएगा। इस पानी में हम 1 पिंच काली मिर्च पाउडर यानी ब्लैक पेपर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। ब्लैक पेपर पाउडर इम्यूनिटी बढ़ाने के साथ वेट लॉस के लिए भी काम आती है और जिनको एलर्जिक अस्थमा होता है या सीज़न चेंज होने पे, वेदर चेंज होने पर जिनको सर्दी खांसी की ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उनके लिए काली मिर्च बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये सारी रेसिपीज़ मेरी माँ की है, तो एक thanks तो बनता है। Thanks माँ। अगर आपको हमारा ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारा अगला वीडियो जब भी निकले तो आपको पहले पता चले। Thank you.